हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग आपके लिए एक क्विक अपडेट लेकर के आए हैं। ये अपडेट ये है दोस्तों कि जैसा कि बहुत दिनों पहले अभी बातचीत चल रहा था कि जो F&O का Tradingtime जो है, यानी कि टाइम जो है वो एक्सटेंड करने का टाइम बातचीत चल रहा था और वो हो नहीं पाया था उस समय। लेकिन अभी जो है वो 90% जो है वो बातचीत करने के बाद, यानी कि जो एक्सचेंज है 90% एक्सचेंज जो है इसके खिलाफ हैं, फिर भी NSE BSE का एक नोटिस आया है जिससे आप अब जो है वो आने वाला समय में छः बजे से लेकर के शाम का और नौ बजे तक जो है वो ट्रेडिंग स्टार्ट रहेगा। आइए इस न्यूज़ को थोड़ा डिटेल में यहाँ पर जानते हैं और इन anil singhvi जी से सुनते हैं कि ये क्या बोल रहे हैं इस बारे में।
फाइनली ANMI जो पहले काफ़ी इसके लिए नानुकुर कर रहा था कि नहीं बड़ी मुश्किल होगी, क्योंकि हमने ANMI के ANMI के सॉरी ANMI के टॉप जो पदाधिकारी हैं उनसे हमने बात भी की थी।
नानुकुर कर रहे थे। हाँ।
उनका ये कहना था कि नाइन्टी परसेंट ब्रोकर्स हैं, उससे ज़्यादा जो ट्रेडिंग आवर्स बढ़ाने के पक्ष में नहीं है। लेकिन लगता है कि अब अल्टीमेटली जब एक्सचेंजेस और बाकी सारे लोग अगर ट्रेडिंग आवर्स बढ़ाना चाहते हैं तो लगता है ANMI फाइनली उनकी इच्छा को मानने के लिए तैयार होता दिख रहा है। अब रहा सवाल ये कि दो तीन चीज़ें हैं इसमें। एक, बैंकिंग सिस्टम कितना आपके लिए मजबूत हो सकता है राउंड द क्लॉक, ताकि अगर मार्जिन की रिक्वायरमेंट सपोज रात को साढ़े ग्यारह बजे आपकी ट्रेडिंग खुली है और अचानक से इंडेक्स ऊपर या नीचे हो गया, कुछ हो गया, मार्जिन की रिक्वायरमेंट, बैंक बंद है तो क्या करोगे?
एग्जैक्टली।
तो कुछ वो इंफ्रास्ट्रक्चर आपका रेडी है या नहीं। प्लस कई बार ये कि ब्रोकर को या तो स्टाफ डबल रखना पड़े, नहीं तो अगर छोटी छोटी चीज़ें पे आजकल पेनल्टी आती है एक्सचेंजेस की तरफ से, उसका क्या होगा।
बिल्कुल।
तीसरी चीज़ ये कि सिर्फ।
तो बहुत सारा चीज़ है दोस्तों, जैसा कि आपने देखा बहुत सारा anil singhvi जी बात कर रहे हैं। इसके पीछे का जो रीज़न है कि अगर आता है, ऐसा होता है छः से नौ वाला जो टाइमिंग है वो एक्चुअल में अगर इसको लागू किया जाता है तो एक्सचेंजेस को क्या-क्या करना पड़ सकता है, इसके बारे में भी हम लोग को सोचना पड़ेगा दोस्तों, यानी कि एक्सचेंज को सोचना पड़ेगा कि वो क्या कर सकते हैं। अगर ऐसा होता है तो ट्रेडर के बिहाफ से क्या बेनिफिट हो सकता है या नहीं। मैं तो एक ही चीज़ बोलूँगा दोस्तों कि अगर आप ट्रेडर हैं तो आपको बेनिफिट हो सकता है, इसलिए हो सकता है क्योंकि अगर आप ऑफिस का वर्क करते हैं या फिर कुछ करते हैं और उसके बावजूद आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं और नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि साढ़े तीन बजे मार्केट क्लोज हो जाता है, तब आपको एक बेनिफिट है यहाँ पे कि छः बजे जो है शाम में मार्केट फिर से खुलेगा और नौ बजे फिर क्लोज होगा, यानी कि तीन घंटे का जो समय है ट्रेडिंग का वो आपको मिलेगा। ठीक है, तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। हमारा जो चैनल है ये आपको डेली एनालिसिस भी देता है, news अपडेट भी देता है और सब कुछ ऑल इन वन जो है आपको एक ही चैनल में मिल जाएगा। सो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।